जब न प्रशासन की ओर से समस्या के समाधान को लेकर कोई पहल दिखने को मिली और जनप्रतुनिधी भी समस्या के समाधान को लेकर जागरुक नहीं नजर आए तो निराश हो चुके मुहलेवासियों ने चंदा एकठा कर करीब 700 फीट सड़क का निर्मान किया। इससे पहले मुहलेवासियों ने स्थानिय जनप्रतुनिधियों और नगर परिशद प्रशासन से कई बार सड़क बनवाने की गुहार लगाई। बावजूद इसके पकी सड़क मुहलेवासियों को मैसर न हो सकी। ठक हार कर लोग आपस में चंदा एकठा कर आर्थिक और शा एकड़ों लोग रहते हैं पर नगर परिशद द्वारा मेन रोड से कुछ दूरी तक पी सी सड़क का निर्मान कर आया गया लेकिन मुहले के बीच में तक्रीवन 700 फीट का मार्ग कच्चा छोड़ दिया गया। नतीजतन लोगों को आने जाने में काफी परिशानियों का सा पर अपने स्तर पर ही इस परिशानी के समाधान का फैसला किया। ठक हार कर उन्होंने खुद से सड़क निर्मान का बीड़ा उठाया। लोगोंने बताया कि अभी बरसात शुरू भी नहीं हुई लेकिन सड़क पर लगभग 2-3 फीट तक पानी भर जाता है। इस परिशानी को देखते हुए बरसात से पहले ही सबोंने चंदा इकठा कर ख सब्सक्राशी इकठा कर मार्क का निर्मान कराया है। सब्सक्राइब कर दो हैं ताकि महलावार्सी को आने जाने में तकलीफ नहीं हो तरह दो सब को जाके ठाक जाए। मेले एंपी सब जो भी है कोई ध्यान नहीं दिया बार्ट परसों भी ध्यान नहीं दिये और हम लोग लाज में पिर क्या करेंगे हम अपने हम सारेरी का आर्थिक दोनों लगे हम लोगी चंद्रबंसी पथे निजामदीपूरोड में पानी के समझते से इतना हम लोग परिशा का मलेक जाने कि अपना सहारा क्रें नहीं तरहकन नहीं कि रहे है दिक्कत हो रहे थी कि पानी हम लोग घुटना घुटना पर महिला लोग भी अपना साड़ी उठा करके आती जाती थी हम लोग को आने जाने के लिए बढ़ी अश्रूता हो रहा था यही समस्या थी